तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं पंजाब नेशनल बैंक के बारे में। और गाइस यहाँ पर स्टॉक में हमें तेज़ी, हमें आज हल्की सी तेज़ी देखने को मिली है, बट स्टॉक के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आने वाले हैं। और देखा जाए तो मोतीलाल ओसवाल ने काफ़ी बड़ी-बड़ी बातें कही है पंजाब नेशनल बैंक को लेकर, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे, इसके चार्ट के बारे में हम बात करेंगे। और गाइस अगर आप इंट्राडे से पैसा कमाना चाहते हो तो बिल्कुल आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर आपको कॉल्स प्रोवाइड भले ही ना कराई जाए, बट आपको कुछ ऐसे पैटर्न्स प्रोवाइड कराए जाएंगे जिनकी वजह से आप अच्छा खासा प्रॉफिट इंट्राडे में कमा सकते हो। आज देखा जाए तो आज भी हमने इसमें चार्ट यहाँ पर प्रोवाइड किया था और हमने आपकी हेल्प के लिए ही इस ग्रुप ओपन किया है, तो बिल्कुल आप इसे ज्वाइन कर सकते हो। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो गाइस चलते हैं पंजाब नेशनल बैंक के ऊपर। यहाँ पर पंजाब नेशनल बैंक के ऊपर काफ़ी कुछ बातें करने वाले हैं, तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाइस फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस बात कर रहे हैं हम पंजाब नेशनल बैंक के बारे में और देखा जाए तो स्टॉक का जो करंट प्राइस आज चल रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हो अड़तीस रुपये नब्बे पैसे पर स्टॉक ने आज यहाँ पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है और दस पैसे तक स्टॉक यहाँ पर हमें बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है और 0.26% के हिसाब से स्टॉक ऊपर की ओर जाता हुआ नज़र आता हुआ हमें नज़र आ रहा है गाइस। और बिल्कुल ये स्टॉक ऊपर की ओर बढ़ेगा ही बढ़ेगा। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मोतीलाल ओसवाल के जो आंकड़े और चार्ट को आप देखोगे तो बिल्कुल आप भी इसमें बुलिश हो जाओगे। तो गाइस यहाँ पर हम बढ़ते हैं आगे। हम फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे इसके चार्ट की, फिर ही हम आगे बढ़ेंगे। तो गाइस चार्ट पे हम आ जाते हैं। तो पंजाब नेशनल बैंक के बारे में हम डे वन चार्ट फ्रेम पर बात करेंगे एनएसई में और देखेंगे क्या स्टॉक में यहाँ पर होता हुआ हमें नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस एक पैटर्न बन रहा है, यहाँ पर फॉलिंग वेज पैटर्न हम इसे कह सकते हैं। और फॉलिंग वेज पैटर्न जब भी बनता है तो उसे एक बुलिश पैटर्न कहा जाता है। और यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न भी बन रहा है, तो यहाँ पर हम बता देते हैं कैसे। तो यहाँ पर से स्टॉक को एक रिजेक्शन आया था और यहाँ पर स्टॉक सपोर्ट ले रहा था, फिर रिजेक्शन आया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया, तो कुछ इस तरीके के पैटर्न यहाँ पर बन रहे थे। और डब्ल्यू पैटर्न की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न बनता हुआ नज़र आ रहा है। और यहाँ पर गाइस हम वेट कर रहे हैं ब्रेकआउट का, और इस पर्टिकुलर लेवल पे अगर ब्रेक मिल जाए, ब्रेकआउट मिल जाता है तो स्टॉक सीधा अड़तालीस रुपये का टारगेट ही हमारा नेक्स्ट टारगेट रहने वाला है। और बिल्कुल पंजाब नेशनल बैंक में एक बड़ा उछाल हमें आता हुआ नज़र आ सकता है गाइस। तो सिंपल सा यहाँ पर सिंपल सी स्ट्रेटजी हमने यहाँ पर लगाई है, सिंपल से चार्ट लगा है। और गाइस ऐसे ही आपको प्लान चाहिए तो मैं यहाँ पर इस टेलीग्राम चैनल पे भी अपडेट कर दूंगा। तो गाइस प्लीज़ यहाँ पर लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर आप ज्वाइन हो जाइए।
तो यहाँ पर पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक ने कितने रिटर्न्स दिए हैं तो आप देख सकते हो। यहाँ पर एक रुपये पचास पैसे तक स्टॉक बढ़ा है four point zero one percent के साथ। और गाइस वही अगर एक महीने में देखा जाए तो स्टॉक ज़ीरो पॉइंट फोर्टी पे चालीस पैसे तक स्टॉक बढ़ गया है one point zero four percent के साथ। और एक यहाँ पर अगर देखा जाए छः महीने के टाइम फ्रेम पर गाइस तो यहाँ पर दो रुपये पंद्रह पैसे तक स्टॉक में गिरावट है minus five point twenty four percent के साथ। बिल्कुल ये स्टॉक यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है, बट बढ़ेगा गाइस टाइम आने पर। और यहाँ पर अगर देखा जाए आज स्टॉक में क्या कुछ होता हुआ हमें नज़र आ रहा है तो गाइस स्टॉक ओपन हुआ था यहाँ पर अड़तीस रुपये अस्सी पैसे के प्राइस पे और हाई भी लगाया था इसने उनचालीस रुपये पचपन पैसे का और लो लगाया था स्टॉक ने अड़तीस रुपये पैंसठ पैसे का। तो यहाँ पर ओपन कहाँ हुआ था, हाई क्या लगा था और लो क्या लगा था गाइस हमने वो डिस्कस कर लिया। अब बात कर लेते हैं हम क्या कुछ इसका मार्केट कैप है और मार्केट कैप के हिसाब से तो क्लियरली लग जाता है गाइस कि एक मिड कैप स्टॉक है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि मार्केट कैप ही इसका बयालीस पॉइंट तिरतालीस हज़ार करोड़ का है, जो कि काफ़ी बड़ी अचीवमेंट है और काफ़ी बड़ी बात है। और पीई रेशियो अगर देखा जाए दस पॉइंट निन्यानवे का पी रेशियो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। वही गाइस अब बात करें अगर बावन वीक के लो और बावन वीक के हाई की, तो बावन वीक का जो हाई है अड़तालीस रुपये बीस पैसे का देखने को हमें मिल रहा है और बावन वीक का जो लो है इकतीस रुपये नब्बे पैसे का दिखाई दे रहा है। तो गाइस यहाँ पर बावन वीक का लो और बावन वीक का हाई हमने दोनों ही डिस्कस कर लिए हैं। अब बात करते हैं पंजाब नेशनल बैंक पर मोतीलाल ओसवाल का क्या कहना है। Punjab National Bank quarter three net profit seen up 111.3% year on year to 1069.4 crore, Motilal Oswal का एक कहना है। और बिल्कुल Motilal Oswal has come out with its third quarter October December 21 earning estimated for the bank sector. The brokerage house expects Punjab National Bank to report net profit 1069.4 crore up 11। तो यहाँ पर बढ़ सकता है, बिल्कुल यहाँ पर पॉजिटिव है मोतीलाल ओसवाल भी पंजाब नेशनल बैंक को लेके। तो यहाँ पर पंजाब नेशनल बैंक का जो यहाँ पर रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर उनचालीस पॉइंट बीस रुपये का है first resistance level, second resistance level उनचालीस रुपये साठ पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल चालीस रुपये दस पैसे का दिखाई दे रहा है। सपोर्ट लेवल अड़तीस रुपये तीस पैसे का है, सेकंड सपोर्ट लेवल सैंतीस रुपये अस्सी पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल सैंतीस रुपये चालीस पैसे का दिख जाएगा। और गाइस वही अब बात करते हैं प्राइस परफॉर्मेंस की, तो वो भी अच्छे खासे इंप्रूवमेंट हो रहे हैं। और वन वीक का देखा जाए तो four point forty two percent के आसपास ये बढ़ा है। वन मंथ का देखा जाए वन पॉइंट सेवेंटीन परसेंट बढ़ा है और देखा जाए थ्री मंथ्स का तो minus two point thirty eight percent यहाँ पर माइनस में है गाइस। और थ्री मंथ्स का देखा जाए तो four point forty two percent यहाँ पर प्लस में है। और वन ईयर का देखा जाए तो यहाँ पर nine point eighty seven percent plus में है और थ्री इयर्स का भी माइनस में है, minus fifty one point sixty four percent. तो बिल्कुल यहाँ पर प्लस में भी है और कई बार माइनस में भी है गया है। और गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे अब ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज़ की। तो ट्रेड वैल्यू की अगर बात करूँ तो फोर करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है। एसटीडी की बात करूँ तो फाइव करोड़ का ट्रेड वैल्यू और वन करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और वन वीक के एवरेज में फोर करोड़ का ट्रेड वैल्यू और वन करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन मंथ के एवरेज में यहाँ पर फाइव करोड़ का ट्रेड वैल्यू है और वन करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगा। सो गाइस यहाँ पर ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज दोनों ही हमने अच्छे तरीके से देख लिए हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से ये बढ़ रहे हैं। सो गाइस हमने ट्रेड वैल्यू कॉम्बिनेंट डिलीवरी देख ली है, क्या कुछ वॉल्यूम्स थे। अब बारी है यहाँ पर कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े की, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं। और कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़ों में अगर देखा जाए तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर बायर्स देखा जाए तो बाय कॉल दिया जा रहा है। यहाँ पर 94% जो लोग हैं बिल्कुल यहाँ पर बाय के लिए कह रहे हैं और 6% लोग जो है यहाँ पर कह रहे हैं सेल के लिए, और बाय के लिए 94% लोगों की ओर से कहा जा रहा है। और गाइस रेवेन्यू देखा जाए तो रेवेन्यूज़ भी अच्छे खासे इंप्रूवमेंट हो रहा है और इक्यासी हज़ार आठ सौ छाछठ करोड़ तक का रेवेन्यू 2021 में गेन हुआ है। और 2020 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर काफ़ी सिमिलर था। और नेट प्रॉफिट की अगर बात कर ले तो नेट प्रॉफिट भी अच्छे खासे बढ़े हैं। 2021 का देखा जाए तो दो हज़ार एक सौ बावन करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट बढ़ा है। 2020 का तीन हज तीन सौ तिरसठ करोड़, 2019 का माइनस में है, 2018 का माइनस में और 2017 का भी ये प्रॉफिट पे दिख जाएगा। सो अब बात कर लेते हैं यहाँ पर ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट, सॉरी गाइस यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न हम देख रहे हैं और 73.15% की होल्डिंग प्रमोटर्स की है। एफ I की होल्डिंग यहाँ पर दिख जाएंगे 2.21%, डी I S यहाँ पर 11.19% के साथ है। और बात करें अगर पब्लिक होल्डिंग की तो 13.44% के साथ है। अदर्स की बात करें 0.01% की होल्डिंग उनकी भी दिख जाएगी। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें हम इस वीडियो में कर चुके हैं और वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.